अगर आप अकाउंट्स फाइनेंस में जॉब कर रहे हैं तो accounts payable and accounts receivable ये बहुत की पोजीशंस होती हैं और इनको मैनेज करना भी एक हेक्टिक टास्क होता है। तो आज हम यही सीखेंगे कि किस तरह से आप accounts receivable and accounts payable को मैनेज कर सकते हैं और इसके साथ ही हम प्रॉपर एक डैशबोर्ड बनाएंगे बिल्कुल स्क्रैच से, जो कि बहुत डायनामिक होगा और वहाँ पे हमें sales person wise, ageing report wise हमें सारा कुछ डेटा फिंगर टिप्स पे हमें डैशबोर्ड में नजर आ रहा होगा। तो बिल्कुल स्क्रैच से आपने ये मेरे साथ बनाना है। Practice File जो है वो आपको सारी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, so nothing to be worried about. और आपने चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है और जब ये आप डैशबोर्ड पूरा बना लें तो अपने फीडबैक जरूर कमेंट में बताइएगा। Thank you so much. Start करते हैं।
डैशबोर्ड बनाने से पहले आप ये देख लें कि हमारी फाइनल प्रोडक्ट क्या है और हम इस तरह का डैशबोर्ड बिल्कुल स्क्रैच से बनाएंगे जहाँ पे सब कुछ डायनामिकली लिंक्ड होगा। यहाँ पे अगर हम कस्टमर कस्टमर वाइज रिजल्ट्स देखना चाहें, सिटी वाइज देखना चाहें, अपने सेल्स पर्सन वाइज देखना चाहें तो अकॉर्डिंगली देख सकते हैं। मैं आपको डेमो दे देता हूँ। मिसाल के तौर पे अगर हम सिर्फ कराची का देखना चाहते हैं, मैं जैसे यहाँ पे क्लिक करूँगा तो आपने सारी डिटेल्स देखनी है कि ये कैसे चेंज हो रही है। कराची पे क्लिक करते हैं, ये देखें ओवरऑल बता रहा है कि एज वाइज क्या है, सेल्स पर्सन वाइज क्या रिजल्ट्स हैं, स्पीडोमीटर पे क्या परसेंटेजेस आ रही हैं, टोटल क्या है, not due, zero to thirty, thirty one to ninety, सारी डिटेल्स यहाँ पे आप देख सकते हैं। अच्छा, ये जो ब्लैंक्स आ रही हैं इसका मतलब है कि ये इसमें फॉल नहीं करता, ये thirty one to ninety days में फॉल करता है। अगर मैं इसको अनचेक करता हूँ और सिर्फ मैं ये देखना चाहता हूँ कि गोल्ड कस्टमर टाइप की क्या डिटेल्स हैं रिसीवेबल्स को लेके, तो यहाँ पे ये आप देख सकते हैं। ठीक है, और एक और इम्पोर्टेंट बात कि जहाँ पे ये रिसीवेबल्स का है, इसी तरह से आप पेबल्स का भी बना सकते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम डेटा को अंडरस्टैंड कर लेते हैं और ये जो आप शीट देख रहे हैं ये है बेस डेटा। इसमें कुछ डिटेल्स हमारे पास ऑलरेडी अवेलेबल हैं और कुछ हमने फाइंड आउट करना है। पहले हम इस शीट को कंप्लीट करेंगे और उसके बाद हम डैशबोर्ड पे मूव कर रहे होंगे। इसमें हमारे पास invoice number, date, customer details, payment terms, sales person, outstanding balance available है। इसमें आगे कुछ फर्दर हमने फाइंड आउट करना है जिसमें due date, cut off date, days overdue, overdue balance, age bracket, city and customer type है। क्लियर। इसकी सपोर्टिंग के लिए हमारे पास ये स्लैब्स अवेलेबल हैं, लाइक ये एजिंग को कितना टाइम हो गया हुआ है आपको पता है, zero to thirty, thirty one to ninety, ये डिपेंडिंग अपॉन के कंपनी की क्या पॉलिसी है। और उसके बाद कस्टमर्स की जो डिटेल्स हैं वो भी हमारे पास आ रही हैं। बेस डेटा पे आते हैं, पहले इसको कंप्लीट करने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले हमें ड्यू डेट फाइंड आउट करनी है। इसके लिए किन चीज़ों का पता होना ज़रूरी है? देखें, इसके लिए दो चीज़ों का पता होना ज़रूरी है, एक इनवॉइस डेट और दूसरी पेमेंट टर्म्स। क्या मतलब कि इनवॉइस किस दिन रेज़ हो रही है और उसमें अगर पेमेंट टर्म्स के डेज़ हम ऐड कर दें कि किस डेट तक हमें पेमेंट आ जानी थी, तो वो ड्यू डेट हो गई। ऐसी बात है, फॉर्मूला लगाएंगे is equal to, ये हमारे पास इनवॉइस डेट है प्लस ये पेमेंट टर्म्स के डेज़ आ गए और ये हमारे पास ड्यू डेट आ गई। सिंपल, इसको नीचे की तरफ ड्रैग कर दें या कॉपी कर दें, एक ही बात है। उसके बाद कट ऑफ डेट हमने फाइंड आउट करनी है। अच्छा देखिएगा, कट ऑफ डेट हम क्यों फाइंड आउट करेंगे कि हम ओवर ड्यू डेज निकाल लें कि ड्यू डेट से लेके अभी तक कितने दिन हो गए और पेमेंट हमें नहीं आई। सही।
अच्छा, यहाँ पे ज़रा अंडरस्टैंड कीजिएगा, ये जो हमारे पास डेटा अवेलेबल है ये है बीस इक्कीस का, सही। आ, अगर आप किसी कंपनी में काम कर रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन में, वहाँ पे मंथली, क्वार्टरली, वीकली या क्वार्टरली या सेमी एनुअली, एनुअली, जो भी आप यहाँ पे एजिंग बना रहे हैं, तो उसके लिए तो यहाँ पे आप is equal to today का फंक्शन लगा देंगे। टुडे, ये मैंने स्पेलिंग मिस्टेक से गलत लिखे हैं, टुडे टैब प्रेस करेंगे, एंटर, ये आज की डेट आ जाएगी। लेकिन अगर हम इसका डिफरेंस निकालेंगे आज की डेट से लेके ये ड्यू डेट में कितने डेज़ बनते हैं, ये तेरह सौ चौतालीस बनते हैं, बहुत ज़्यादा हैं। और जो अगर हम एजिंग स्लैब्स देखें तो ये थ्री सिक्सटी तक हैं, तो ये तो हमारी जो वर्किंग है वो इरेलीवेंट हो जाएगी। तो इसके लिए मैंने क्या किया है कि यहाँ पे इकतीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस मेंशन किया, ठीक है। और इसको हम नीचे की तरफ मैं कॉपी करूँगा और इसके लिए यहाँ पे आता हूँ ज़ीरो, और यहाँ से लेके ये ज़ीरो से ऊपर ऊपर तक मैंने कॉपी कर दिया, कंट्रोल सी और ये कंट्रोल we. Clear हो गया जी। अभी हमने यहाँ पे cut off date find out कर ली इस डेटा के अकॉर्डिंगली, ताकि जो हमारी वर्किंग है वो इरेलीवेंट रह जाए। अच्छा, उसके बाद हमने फाइंड आउट करना है जी डेज़ ओवर ड्यू के इस कट ऑफ डेट्स डेट तक कितने दिन हो गए और हमें पेमेंट नहीं आई, is equal to this minus this, तो हमारे पास ये ओवर ड्यू डेज़ आ गए। अच्छा, यहाँ पे भी एक बात नोट कीजिएगा, ज़रा मैं थोड़ा सा इसको जूम कर लूँ ताकि आपको ज़रा क्लियर अंडरस्टैंडिंग होती जाए। यहाँ पे देखिएगा ये सेवेंटी टू है, ये माइनस में इलेवन है। अभी माइनस में तो डेज़ नहीं होते ना, जिनके डेज़ अभी ओवर ड्यू हो चुके हैं हमने वो देखने हैं ना। जहाँ पे ये माइनस आए वहाँ पे not due mention आ जाए। तो हम इस फॉर्मूला को चेंज करने वाले हैं। आप एफ टू प्रेस करेंगे और इस फॉर्मूला के स्टार्ट में आएंगे और इक्वल टू के बाद आप लिखेंगे इफ़ और टैब प्रेस कर देंगे। लॉजिकल टेस्ट यहाँ पे हम लगाएंगे और लॉजिकल टेस्ट क्या होगा, हम यहाँ पे लिखेंगे कि H two minus H G जो फॉर्मूला ऑलरेडी लगा हुआ है, अगर ये लेस देन है ज़ीरो के, अगर ये लेस देन है ज़ीरो के, then comma press करें, वैल्यू if true क्या हो, अगर ये लेस देन ज़ीरो है तो यहाँ पे आप इन्वर्टेड कॉमा में जो भी टेक्स्ट लिखेंगे, मैं यहाँ पे लिखता हूँ जी not due, यहाँ पे आप not due inverted comma close और फिर कॉमा प्रेस करेंगे, ये वैल्यू if true आ गई। उसके बाद वैल्यू फॉल्स के लिए हम दोबारा से कहेंगे कि यही फॉर्मूला लगा दो H two minus H G, ठीक है जी। ये सेवेंटी टू, इसको नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे जहाँ पे नेगेटिव थे वहाँ पे not due आ गए और जो पॉजिटिव हैं वो हमारे पास डेज आ गए हैं। हमने days over due find out कर लिए। अभी हमने ओवर ड्यू बैलेंस फाइंड करना है। ओवर ड्यू बैलेंस हमारे पास ये कॉलम एफ में अवेलेबल है, इसी को यहाँ पे ना लेके आ जाएँ, लेके तो आ सकते हैं लेकिन एक प्रॉब्लम है, वो क्या कि एक तो हमारे पास ये डेज़ हैं और जहाँ पे not dues हैं, not due, तो हमने not due की जगह तो ये बैलेंस नहीं ना लेके आना, जहाँ पे हमारे पास सिर्फ डेज ओवर ड्यू है वहाँ पे हमने बैलेंस लेके आना है। दोबारा से हम फॉर्मूला लगाएंगे is equal to if, tab press करते हैं, हम यहाँ पे फॉर्मूला लगाएंगे कि if ये जो आई ट्वेंटी है अगर ये इक्वल है किसके, इक्वल है not due के, not due, और जो भी टेक्स्ट होगा उसको इन्वर्टेड कॉमा में लिखना है, inverted comma close, then comma press करें। वैल्यू if true क्या है, वैल्यू if true अगर ये ये वाला जो आई आई टू है अगर ये not due के इक्वल है तो फिर यहाँ पे आप ज़ीरो मेंशन कर दें, then comma press करें। अगर ये ज़ीरो के इक्वल नहीं है, यहाँ पे कोई नंबर है जिस तरह ये सेवेंटी टू लिखा हुआ है, तो फिर यहाँ पे क्या करें कि यहाँ पे आप ये वाला जो आउटस्टैंडिंग बैलेंस है इसको मेंशन कर दें और इसको आप नीचे की तरफ ड्रैग कर दें। सिंपल सी बात है, समझ आ गई जी बात, क्लियर हो गया। अभी जहाँ पे हमारे पास ये नंबर आ रहा था डेज ओवर ड्यू का, वहाँ पे हमारे पास ये बैलेंस आ गया, अदरवाइज not due की जगह हमारे पास ये ये ज़ीरो ज़ीरो आ गया। आगे एज ब्रैकेट्स हमने फाइंड आउट करनी है, उसके लिए हमारे पास सपोर्टिंग डेटा ऑलरेडी अवेलेबल है, तो हमने यहाँ पे फॉर्मूला लगाना है is equal to V lookup, tab press करेंगे और लुकअप करना क्या है, ये डेज लुकअप करने हैं, then comma press करेंगे। आगे टेबल अरे, यहाँ पे ये देखिएगा, यहाँ से भी देख सकते हैं और यहाँ से ये से फॉर्मूला बार से भी देख सकते हैं। टेबल अरे हमारा कहाँ पे है, एजिंग स्लैब्स में है, और इस टेबल को हम क्या करेंगे, सिलेक्ट करेंगे और एफ फोर प्रेस कर देंगे ताकि ये फिक्स हो जाए। टेबल अरे हमने कर लिया सिलेक्ट, उसके बाद हमने कॉमा प्रेस करना है। यहाँ पे वो मांग रहा है कॉलम इंडेक्स, हमें रिजल्ट चाहिए ये दो, ये बी वाले कॉलम से, तो यहाँ पे हम दू, दूसरा कॉलम सिलेक्ट करेंगे क्योंकि जो कि हमने टेबल सिलेक्ट किया है उसमें दो ही कॉलम्स हैं, column one column B. Result हमें चाहिए दूसरे कॉलम से, तो यहाँ पे टू प्रेस किया, कॉमा, एंड then वो पूछ रहा है कि वैल्यू आपको एग्जैक्ट मैच चाहिए या अप्रॉक्सीमेट मैच चाहिए, तो हमें अप्रॉक्सीमेट मैच चाहिए क्योंकि यहाँ पे रेंज आ रही है zero to thirty, thirty one to ninety. अगर फॉल्स करेंगे तो हमारे पास रिजल्ट गलत आ जाएगा, तो इसके लिए आप वन प्रेस करें, ब्रैकेट क्लोज करें और एंटर कर दें। ठीक है जी, इसको अभी हम यहाँ पे नीचे की तरफ ड्रैग कर देते हैं। यहाँ पे फिर वही मसला है कि जहाँ पे हमारे पास ये वैल्यू आ रही है वहाँ पे तो ठीक है, ये सेवेंटी टू आ रहे हैं वहाँ पे तो ये एज ब्रैकेट शो कर रहा है, लेकिन यहाँ पे जहाँ पे not due है वहाँ पे ये एरर दे रहा है, तो इसको भी हमें ठीक करना पड़ेगा, तो कर लेते हैं एफ टू। देखिएगा कि वी लुकअप का फॉर्मूला ऑलरेडी लगा हुआ है, यहाँ पे हम फॉर्मूला के स्टार्ट में आएंगे, ठीक है, ये स्टार्ट में आ गए, is equal to के बाद if then tab press करेंगे, लॉजिकल टेस्ट यहाँ पे लगाएंगे। क्या लॉजिकल हम टेस्ट लगाएंगे, is equal to अगर ये आई टू अगर ये आई टू बराबर है, इक्वल है इन्वर्टेड कॉमा में not due के इन्वर्टेड कॉमा, then यहाँ पे हम कॉमा प्रेस करेंगे। अगर ये आई टू not due के इक्वल है तो फिर आप यहाँ पे not due mention कर दें, not due comma, और अगर ये फॉल्स है तो जो ऑलरेडी फॉर्मूला लगा हुआ है वो ठीक है, और एंटर कर दें। और यहाँ पे हम इसको एक बार नीचे की तरफ ड्रैग करेंगे तो हमारे पास जहाँ जहाँ पे not due है not due आ गया, और जहाँ पे हमारे पास डेज ओवर ड्यू थे हमारे पास एज ब्रैकेट आ गए। क्लियर हो गया, अंडरस्टैंडिंग हो गई, कोई मसले के मसाइल की तो बात नहीं है।
उसके बाद हम फाइंड आउट करेंगे जी सिटी को। सिटी का भी ऑलरेडी हमारे पास ये कस्टमर डिटेल्स का है, तो हम यहाँ पे वी लुकअप का फॉर्मूला लगाएंगे। V lookup tab, lookup value क्या है, कस्टमर नेम को हम सिलेक्ट करेंगे, ये हमारा लुकअप वैल्यू है। Then comma press करें और टेबल री देखें। कस्टमर डिटेल में आते हैं और बिल्कुल स्टार्ट में आते हैं। ये यहाँ पे हमारे पास ये देखिएगा सीरियल नंबर से मैंने सेलेक्ट नहीं किया, मैंने ये बी से सिलेक्ट किया, तो पहला कॉलम इंडेक्स के हिसाब से ये हमारा बनता है। तो मैंने ये इसको पूरे को सिलेक्ट किया, एफ फोर प्रेस कर दिया, then comma press किया। अभी वो पूछा जी कॉलम इंडेक्स, अभी सिटी कौन से वाले कॉलम में आ रहे हैं, ये पहला था बी, ये सी वाला जो था ये क्या था वाला दूसरा था, तो यहाँ पे मैंने कॉलम इंडेक्स टू मेंशन किया, कॉमा प्रेस करेंगे। वो पूछ रहा है कि यहाँ पे जो आपको एग्जैक्ट मैच चाहिए या अप्रॉक्सीमेट मैच चाहिए। ऑब्वियसली हम चाहते हैं कि जो सिटी है वो एग्जैक्टली मैच होना चाहिए, तो हम यहाँ पे टू प्रेस करते हैं, ये ब्रैकेट क्लोज एंटर कर देते हैं, ये हमारे पास सिटी आ गया। बस हम अभी ये शीट को कंप्लीट करने वाले हैं, उसके बाद हम डैशबोर्ड में मूव करेंगे। अच्छा, कस्टमर टाइप पे मूव करते हैं जी। सेम यही वाला formula control C control V कर दें, लेकिन यहाँ पे एरर आ रहा है तो इस फार्मूला में चेंजेस कर देते हैं। एक तो यहाँ पे जो कॉलम इंडेक्स है वो होना चाहिए थ्री, क्योंकि दूसरे में सिटी था, तीसरे में कस्टमर टाइप थी, तो यहाँ पे थ्री मेंशन कर दिया। और जहाँ पे ये जो डी टू है सिलेक्ट कर रहा है, देखें ये पेमेंट टर्म को कर रहा है, पेमेंट टर्म को नहीं करना, हमें कस्टमर को करना है, तो यहाँ पे डी की जगह आप सी टू कर दें और एंटर कर दें, प्रीमियम आ गया। ये कस्टमर टाइप्स हमारे पास आ गए। क्लियर हो गया जी। अभी हमने ये वाली जो शीट है, अगर इसको मैं थोड़ा सा जूम आउट करूँ तो हमने ये शीट कंप्लीट कर ली है। अभी हम यहाँ पे लगाएंगे पिवट टेबल, ठीक है, और इंशाअल्लाह ताला बहुत बेहतरीन तरीके से एक डायनामिक डैशबोर्ड बनाएंगे जिससे जो भी हमारी डिटेल्स कवर हो रही होंगी इसमें। अच्छा, इसके लिए हमने करना क्या है, इसके लिए हमने करना ये है कि हम यहाँ पे आएंगे इंसर्ट वाले ऑप्शन में, कहीं पे भी क्लिक आप कर दें तो यहाँ पे आप पिवट टेबल पे क्लिक करेंगे। उसके बाद ये आपसे पूछ रहा है कि ये जो आप रेंज सेलेक्ट कर रहे हैं यही है, बिल्कुल हमारी रेंज तो यही है, और हम इसको न्यू वर्कशीट में लेके जाना चाहते हैं, और वो हमने ओके कर दिया। अच्छा, ये जो शीट वन में अभी ये सारी डिटेल आ गई है, आप शीट वन को नाम दे दें जी वर्किंग का, ठीक है, वर्किंग का नाम दे दिया। और हम आगे क्या करते हैं, एक और शीट ऐड करते हैं और इसको लेके आते हैं जी, यहाँ पे हम मेंशन कर देते हैं जी डैशबोर्ड। ये आराम आराम से सुकून से हम अंडरस्टैंड करके करते हुए चलेंगे ताकि हमारे जो पॉइंट्स हैं वो सारे क्लियर हो सकें। सही हो गया। अच्छा, इसमें अभी क्या हुआ कि हमारे पास पिवट टेबल लग गया। अभी हमने यहाँ पे अपने टेबल्स बनाने हैं। सबसे जो पहला हम टेबल बनाते जाएंगे, अभी आपके माइंड में होगा कि हम ये क्यों बना रहे हैं, ये क्यों बना रहे हैं। मैं कोशिश करूँगा कि आपको साथ साथ बताता जाऊँ, बल्कि आपने ये साथ साथ मेरे काम करना है ताकि आपको अंडरस्टैंडिंग हो और जब हम एट the and पहुँचेंगे आपको सारी चीज़ें क्रिस्टल क्लियर हो जाएंगी।
अच्छा, सबसे पहले हम एज वाइज डेटा चाहते हैं, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि रोज़, वैल्यूज़, कॉलम, फिल्टर, ये चार ऑप्शन है। तो हमें रोज़ और वैल्यूज़ की यहाँ पे ज़रूरत होगी। हम यहाँ पे क्या करेंगे कि रोज़ में लेके आएंगे एज ब्रैकेट्स। यहाँ पे देखेंगे कि एज ब्रैकेट्स कहाँ पे आ रहा है, ये हमारे पास एज ब्रैकेट्स है। यहाँ पे आप इसको उठाएंगे और यहाँ पे आप इसको ड्रैग कर देंगे। यहाँ पे देखिए कि एज ब्रैकेट्स आ गई, ऐसे ही समझ आ गई बात। और उसके बाद हम वैल्यूज़ में लेके आएंगे आउटस्टैंडिंग बैलेंस। आउटस्टैंडिंग बैलेंस कहाँ पे आ रहा है? ओवरड्यू बैलेंस, ये हमारे पास आउटस्टैंडिंग बैलेंस है, इसको हम लेके आते हैं वैल्यूज़ में। अभी बस हमने एक दो क्लिक किए और हमारे पास जल्दी से डेटा आ गया। इसको मैं करता हूँ जी थोड़ा सा जूम, ठीक है। मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अब यहाँ पे कहीं पे भी क्लिक करें एक बार, <clears throat> इसकी हम ज़रा फॉर्मेटिंग चेंज करने हैं, इसको मिलियंस में लेके आते हैं इन वैल्यूज़ को। यहाँ पे एक बार क्लिक करें और ये सम ऑफ आउटस्टैंडिंग बैलेंस पे क्लिक करेंगे और वैल्यू फील्ड सेटिंग्स पे हम क्लिक करेंगे। नंबर फॉर्मेट, इसके बाद ये कस्टम में आते हैं। कस्टम में अगर आप नीचे आएँ तो यहाँ पे आपके पास मिलियंस का ऑप्शन अगर नहीं आ रहा, यहाँ पे ये मेरे पास मिलियंस का है ऑप्शन, बट मैं आपको एक बार बता देता हूँ। ये मैं यहाँ पे एक बार ये देखिएगा, आप यहाँ पे ये मिलियंस का ऑप्शन खुद क्रिएट कर सकते हैं। उसके लिए आपने क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ एक बार कि आप मिसाल के तौर पे यहाँ पे हैश, हैश के बाद आप फुल स्टॉप then zero, उसके बाद आप डबल जो कॉमा होता है आप उसको प्रेस करेंगे और दो स्पेसेस दे के इन्वर्टेड कॉमा में एम मेंशन कर दें और बाद में उसको सिलेक्ट कर लें। एक बार इसको जूम भी करके यहाँ से देख लीजिएगा, आपको क्लियर हो रहा होगा। ये आप खुद बना सकते हैं। ये देखिए अभी भी आपको ये नज़र आ रहा होगा। ये मैं इसको एक बार हाईलाइट करता हूँ, ठीक है। इसको मैं ओके करता हूँ और फिर यहाँ पे ओके कर देते हैं। ये सारी वैल्यूज़ मिलियंस में आ गई। अच्छा, ज़रा इसकी अगर अरेंजमेंट देखें तो अरेंजमेंट में मसला है। इसकी अरेंजमेंट जो रोज़ की है उसको हमें ठीक करना पड़ेगा। सबसे पहले हम not overdue को लेके आते हैं, इसको सबसे ऊपर लेके आते हैं। उसके बाद ये वाला जो है इसको ऊपर होना चाहिए, ठीक हो गया। और इसको भी हमने ऊपर लेके आना है। ये जहाँ पे हमारे पास ये साइन सा बनता है ना, कर्सर सा, ये हो गया, ठीक है। अभी हमने थोड़ी सी अरेंजमेंट कर ली। सबसे पहले not due, then zero to thirty, thirty one to ninety, ninety one to one eighty, one eighty to three sixty और अबाउ थ्री सिक्सटी हमारे पास ये डेटा आ गया, ठीक है। पहला तो हमारा काम ये है, हमने यहाँ पे ये टेबल बनाया। अभी यहाँ पे हम क्या करेंगे, <clears throat> हम आएंगे पिवट टेबल एनालाइज में, ठीक है, और यहाँ पे हम एक चार्ट इस डेटा के अकॉर्डिंगली लेके आएंगे और वो होगा पाई चार्ट। पिवट चार्ट पे क्लिक करते हैं, ये पाई वाली कैटेगरी में आते हैं और इसको ओके कर लेते हैं, ठीक है जी। ये हमारे पास आ गया।
इसकी सेटिंग हम कहाँ से कर सकते हैं? दोबारा से आप ये एनालाइज, ये डिज़ाइन का ऑप्शन आपके पास अवेलेबल है, यहीं से भी आप कर सकते हैं। और ये जो साथ क्विक लेआउट खड़ा है यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे मैं कहता हूँ कि हमारे पास ये टाइटल के साथ जो दूसरा है मैं इसको सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैंने इसको सिलेक्ट किया। ये जो सम ऑफ आउटस्टैंडिंग बैलेंस है इसके ऊपर आप राइट क्लिक करें और इसको हाइड कर दें, hide value field button on chart. और इसी तरह एज ब्रैकेट को भी यही कर दें क्योंकि हमें इसकी ज़रूरत नहीं है। क्लियर हो गया। और यहाँ पे ये जो टोटल है, टोटल को हम यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं और इसको हम नाम देते हैं जी एज वाइज। इसको हम कंट्रोल ए, इसको दोबारा होम पे जाते हैं, इसको हम बोल्ड करते हैं, ज़रा इसका साइज़ जो है वो हम अठारह पे लेके जाते हैं और इसको इटैलिक्स में कर देते हैं। ठीक है, ये सेटिंग है, इसको आप अकॉर्डिंगली मैनेज कर सकते हैं। और यहाँ पे एक बार इस पर क्लिक करें और इसको कंट्रोल बी कर दें, then percentages पे क्लिक करें, परसेंटेजेस को बोल्ड कर दें अगर इसको फर्दर आप करना चाहते हैं। ये हमने थोड़ी बहुत सेटिंग की। अभी हम इसको यहाँ से कंट्रोल एक्स करेंगे, कट करेंगे और डैशबोर्ड पे लेके आएंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे। फ़िलहाल यहाँ पे हम अपना डेटा जो है, हम यहाँ पे मैंने एक जो चार्ट है, एक जो हमने चार्ट बनाया वो हम लेके आ गए। ये बात समझ आ गई। यहाँ पे अभी हमारे पास एज वाइज डेटा आ रहा है। दोबारा मैं अपनी वर्किंग पे आता हूँ और हम दूसरे चार्ट को यहाँ पे इंसर्ट करेंगे और जो पहला यहाँ पे हमने ये इसको डेटा था इसी को कॉपी करेंगे, एक दो रोज़ छोड़ें और नीचे आएँ, वहाँ पे आप पेस्ट कर दें। अब यहाँ पे हमें क्या चाहिए, यहाँ पे हमें सेल्स पर्सन वाइज हमें डेटा चाहिए। इसके लिए जो हमारे पास पहले रोज़ में हमारे पास एज ब्रैकेट आ रही थी वहाँ पे हम सेल्स पर्सन को लेके आएंगे, तो इसको रिमूव करना पड़ेगा। कैसे रिमूव करेंगे, इसको यहाँ से क्लिक करें और यहाँ पे ड्रैग कर दें, ये रिमूव हो गया। अब यहाँ पे हम सेल्स पर्सन को लेके आ जाते हैं, सेल्स पर्सन को लेके आते हैं और जो हमारे पास आउटस्टैंडिंग बैलेंस है उसको एज it is रहने देते हैं। तो हमारे पास ये जो चार बंदे थे, कमाल, मेहरान, मिसबा, शाफे, तो इनका हमारे पास डेटा आ गया। सही है, देखिए कितना ईजीली यहाँ पे ये काम हो जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, दोबारा से वही काम करेंगे, पिवट एनालाइज में जाएंगे, पिवट चार्ट्स में जाएंगे और दोबारा से पाई चार्ट में जाके हम यहाँ पे डोनट जो चार्ट है उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। ये हमने सिलेक्ट किया और दोबारा से हम यहाँ पे थोड़ी सी सेटिंग के लिए क्या करने जा रहे हैं, डिज़ाइन पे चलते हैं, क्विक लेआउट में चलते हैं और जहाँ पे ये जो हेडिंग आ रही होगी, हेडिंग के साथ ये, ठीक है, इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट हो गया जी ये। उसी तरह से यहाँ पे राइट क्लिक करके इसको hide value field setting, sales person का भी वैसे ही क्लियर हो गया जी, अंडरस्टैंडिंग हो गई। यहाँ पे इनको थोड़ा सा हम कंट्रोल बी करेंगे, परसेंटेजेस को भी सिलेक्ट करें, कंट्रोल बी कर दें, ठीक है। और यहाँ पे टोटल की जगह हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे जी, sales person wise, sales person वाइज, ठीक है। इसको सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल बी, होम टैब पे आते हैं, इसका भी सेम वही जो साइज़ था वो करते हैं और इसको इटैलिक्स में कर देते हैं। समझ आ गई जी बात? यहाँ तक कोई मसला तो नहीं है, होना भी नहीं चाहिए। कहीं पे अगर मसला है तो थोड़ा सा आप क्या करें कि रिमाइंड करके और साथ चलें। मैं इसको कंट्रोल एक्स करता हूँ दोबारा से, वैसे ही डैशबोर्ड पे आते हैं और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। फ़िलहाल आप इसको इसके साथ यहाँ पे मैंने यहाँ पे इसको साथ यहाँ पे रख दें, ठीक है। जब हम इसकी सेटिंग कर रहे होंगे तो तब चीज़ों को देख रहे होंगे, और जब ये हमारा पास फाइनल प्रोडक्ट बनेगी फिर हमें मज़ा आएगा। और ये क्लाइंट्स का काम बड़ा you know अगर आप ये काम सीख जाएँ तो इसमें काफ़ी आपको वैल्यू मिल सकती है, ठीक है। दोबारा हम अपनी वर्किंग पे आते हैं। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे कि तीसरा चार्ट यहाँ पे हम लेके आना चाहते हैं, ठीक है। उसको हम क्या कहते हैं कस्टमर कैटेगरी वाइज, कस्टमर की जो कैटेगरीज है उनको लेके आते हैं। इसी को कॉपी करेंगे डेटा को, एक दो नीचे लाइन आए और यहाँ पे पेस्ट कर दें। अभी यहाँ पे क्या है कि हमारे पास जो रोज़ हैं उसमें सेल्स पर्सन आ रहे हैं, तो हम यहाँ पे कहते हैं कि रोज़ में आना चाहिए कस्टमर टाइप को, तो यहाँ पे हम इसको रिमूव करते हैं कस्टमर टाइप की तरह। ये नीचे होगी कस्टमर टाइप, ये कस्टमर टाइप है तो इसको हम रोज़ में लेके आ गए, ठीक है। इसमें हमारे पास गोल्ड, प्रीमियम, सिल्वर जो कस्टमर टाइप्स हैं उनकी डिटेल्स आ रही हैं। और इसमें हम यहाँ पे आउटस्टैंडिंग बैलेंस नहीं, हमें ओवर ड्यू बैलेंस की ज़रूरत है, ठीक है। ये जब आप एट the and पहुँचेंगे तो आपको इन सारी चीज़ें इंशाल्लाह क्लिस्टर क्लियर हो जाएंगी। ओवर ड्यू बैलेंस आ गया कि ये कस्टमर्स हैं, इनके हमारे पास ये बैलेंसेस अभी ओवर ड्यू हैं, सही हो गया। यहाँ पे आते हैं दोबारा से इसको हम वो मिलियंस में करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये यहाँ पे आपने क्लिक करना है, ये over sum of over due balances पे। वैल्यू फील्ड सेटिंग्स होगी, नंबर फॉर्मेट, कस्टम्स पे आएंगे, खुद आपने बना लिया होगा उम्मीद है, और यहाँ पे आप सिलेक्ट करेंगे और ओके कर देंगे और दोबारा से ओके कर दें, मिलियंस में हो गया। अच्छा, इसमें हमने एक और काम भी करना है। हम यहाँ पे हम not due भी लेके आना चाहते हैं कि उसमें not due कैसे आएगा। Not due आएगा कि जब हम आउटस्टैंडिंग बैलेंस में से ओवर ड्यू बैलेंस को माइनस कर देंगे, तो उसके लिए हमें यहाँ पे एक कैलकुलेटेड फील्ड ऐड करना पड़ेगी, एक फॉर्मूला लगाना पड़ेगा। वो यहाँ पे रहते हुए हम किस तरह से लगा सकते हैं, हमारे पास यहाँ पे एक ऑप्शन है जी पिवट एनालाइज में, ये फील्ड आइटम्स एंड सेट्स का। यहाँ पे कैलकुलेटेड फील्ड पे आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो अभी हम ये कैलकुलेटेड फील्ड ऐड करने वाले हैं इसका हम नाम क्या देना चाहते हैं, हम इसको नाम देते हैं जी not due का, ठीक है। और यहाँ पे हमारा फॉर्मूला क्या लगेगा, फॉर्मूला हमारा लगेगा outstanding balance minus overdue balance. अभी यहाँ पे ये हमारे पास आपके पास लिस्ट आ रही है ऑलरेडी, यहाँ पे आपके पास ये आउटस्टैंडिंग बैलेंस डबल क्लिक कर दें, उसके बाद माइनस प्रेस करें और then आप यहाँ पे लिखेंगे overdue balance. Overdue balance भी आपके पास यहाँ पे आ रहा होगा, ये डबल क्लिक कर दें और यहाँ पे आप ओके कर दें। जैसे ही आपने ओके किया, यहाँ पे आप देखें कि ये हमारे पास डिटेल्स इस तरह से आ रही हैं।
समझ आ गई बात। अभी मैं जो not due है इसको ज़रा ऊपर लेके आ जाता हूँ, ठीक है, और जो ओवर ड्यू है उसको इस साइड पे लेके आ जाता हूँ। अच्छा, इसको भी हम उसी तरह से करेंगे क्या कि लाइक इसके जो मिलियंस वाली सेटिंग है वो हम देखेंगे। सम ऑफ not due, यहाँ पे क्लिक करेंगे एक बार, value field settings, number format, क्योंकि हम फॉर्मेटिंग जो है उसको कंसिस्टेंट रखना चाह रहे हैं, और यहाँ पे क्लिक कर दें, ओके कर दें। ये बात समझ आ गई, क्लियर हो गया जी यहाँ पे। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे कि हम यहाँ पे भी एक चार्ट सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके लिए हमें करना क्या कर, करना क्या पड़ेगा, हम यहाँ पे जाएंगे जी पिवट चार्ट्स में, then हमारे पास यहाँ पे ये कॉलम चार्ट आ रहा होगा। कॉलम में हमारे पास ये देखते हैं कि हम हमें कौन सा सूटेबल लगता है, उसके अकॉर्डिंगली देख लेते हैं। कॉलम चार्ट में ये थ्री डी स्टैक्स ज़्यादा बेहतर लग रहा है तो मैं इसी को सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं ओके कर लेता हूँ, ठीक है। क्लियर हो गया जी बात, सही। अभी इसके लिए दोबारा से हम डिज़ाइन में जाते हैं, क्विक आउटले, और यहाँ पे ये जो हमारे पास आ रहा है देख लेते हैं कि कौन सा ज़्यादा सूटेबल है, उसके अकॉर्डिंगली इसको सिलेक्ट कर लेंगे। ये पहला ही अच्छा लग रहा है, इसको कर लेते हैं। Then हमारे पास ये जो डिटेल्स आ रही हैं इनको हाइड कर लेते हैं, कस्टमर टाइप को भी हाइड कर लेते हैं, इसका कोई काम नहीं है। चार्ट टाइटल को हम चेंज करते हैं, यहाँ पे कंट्रोल ए प्रेस करें, इसको पूरा सिलेक्ट हो गया। कस्टमर कैटेगरी वाइज इसको नाम दे देते हैं, सही। कंट्रोल ए कंट्रोल बी कर लें, एक मिनट मैं इसको ज़रा क्लोज कर लूँ। कंट्रोल बी, होम टैब पे आएँ, इसका फॉन्ट साइज़ वही रखते हैं जो कि हमारा कंसिस्टेंट होना चाहिए अठारह। इसको आप इटैलिक्स में कर दें। समझ आ गई बात। इसको भी हम क्या कहते हैं कि इसको भी हम रिमूव कर देते हैं, इसको कोई काम नहीं है, ठीक है। चलें इसको रहने देते हैं, ठीक है। अभी मैं इसको क्या करने वाला हूँ, इस चार्ट को कंट्रोल एक्स डैशबोर्ड पे जाते हैं और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। फ़िलहाल मैं इसको यहाँ पे लेके आता हूँ दोबारा। इसकी जब मैंने जिस तरह आपको बताया कि हम सेटिंग करेंगे तो उसके बाद ही हम देख रहे होंगे इसको। ये मैं इसको यहाँ पे लेके आ गया, सही है जी। इसके बाद हम चौथे पे हैं, बस हमने पांच ही टोटल बनाने हैं। वैसे तो आप जितनी डाइवर्सिटी डाइवर्सिफाई करना चाहें उतना कर सकते हैं, ठीक है। और पांचवा हम बनाएंगे क्या, उसमें हम लेके आना, चौथा सॉरी चौथा हम बनाना चाहते हैं क्या, उसमें हम वर्किंग पे आता हूँ मैं, और वर्किंग में वही डेटा हम ऑलरेडी वाला कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी कंट्रोल we कर लिया। और यहाँ पे हम ये चाहते हैं कि सिटी वाइज हमारे पास डिटेल आ रही हो, तो यहाँ पे रोज़ में हमारे पास कस्टमर टाइप है, मैं इसको रिमूव करूँगा और यहाँ पे जो सिटी वाइज डिटेल है इसको मैं यहाँ पे लेके आऊँगा। और साथ यहाँ पे आ, क्या है कि मैं यहाँ पे ये ओवर ड्यू बैलेंस को भी रिमूव कर रहा हूँ, ये not due को भी रिमूव कर रहा हूँ। और इसमें चाहता मैं ये हूँ कि हमारे पास वैल्यू में आउटस्टैंडिंग बैलेंस हो, वैल्यूज़ में आउटस्टैंडिंग बैलेंस लेके आ गए, और साथ में कॉलम्स में लेके आना चाहता हूँ कस्टमर टाइप। इसको ज़रा टू वे एनालिसिस करते हैं हम। कस्टमर टाइप को मैं कॉलम में लेके आ गया। अभी आप ये देखें हमारे पास ये डिटेल आ रही है कि हमारे पास पहले तो ये सिटी वाइज डिटेल आ रही है और सिटी में रहते हुए कि हमारे पास गोल्ड के कस्टमर्स कौन से हैं, प्रीमियम कौन से हैं, सिल्वर कौन से हैं, ये न्यूमेरिक है। और अभी हम आगे इसको क्या करेंगे भला लेके चलेंगे बार वाले सॉरी चार्ट वाले साइड पे। पहले तो हम इनकी ज़रा फॉर्मेटिंग ठीक कर लें, value field setting, number format, उसके बाद कस्टम पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आएंगे और सिलेक्ट कर लेंगे हम ये, ठीक है, और इसको आप ओके करते हैं। ठीक हो गया जी। ये अभी देखें कि हमारे पास रिजल्ट्स उसी तरह से आ रहे हैं, जो टोटल फिगर थी ग्रैंड टोटल वही आ रही है, इसमें कोई चेंजेस नहीं आ रही। तो यहाँ पे हम आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे अभी हम चार्ट्स की तरफ जाते हैं, pivot table analyse, recommended chart, और यहाँ पे बार चार्ट में आएंगे। अभी बार चार्ट में आपके पास डिफरेंट ऑप्शन है कि स्टैक बार की तरफ आपने जाना है, हंड्रेड परसेंट स्टैक्ड, ये थ्री डी की तरफ जाना है। अच्छा, पहले भी हमने थ्री डी किया था तो अभी भी, भी हम थ्री डी की तरफ चले जाते हैं। ये वाला जो three D three D cluster bar है, ठीक है, ओके करते हैं इसे। और यहाँ पे हम जाते हैं डिज़ाइन में, और डिज़ाइन में जाके इसको हम चेंज करते हैं। कलर भी अगर आप चेंज करना चाहें तो आपके पास ऑप्शन है, कलर को भी आप चेंज कर सकते हैं। ये अभी हम देख लें कि यहाँ पे कौन सा सूटेबल लगता है, उसके बाद ही हम डिसाइड करते हैं। ये जो पहला है यही ऑप्शन ठीक है, ठीक है, इसको हम रिमूव करते हैं यहाँ से। ये सिटीज़ को भी यहाँ पे रिमूव करें आप, और कस्टमर टाइप को बेशक मैंने रहने दें या इसको भी हम रिमूव ही कर लेते हैं, ठीक है। और चार्ट टाइटल दे देते हैं जी सिटी वाइज, इसको सिलेक्ट करें, होम टैब पे आएँ, इसका जो नंबर था वो फॉन्ट साइज़ वो उसके अकॉर्डिंगली करें, बोल्ड करें, इटैलिक्स कर दें, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसको कंट्रोल एक्स करता हूँ और दोबारा हम जाते हैं जी डैशबोर्ड पे और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। इसको अभी थोड़ा सा मैं इसको क्लोज़ कीजिएगा। चलें, I hope कि यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर अंडरस्टैंडिंग हो रही है, कोई मसला नहीं है। ये अभी तक हमने ये चार्ट बना लिया। अभी हम यहाँ पे ना एक नीडल बनाना चाहते हैं, एक स्पीडोमीटर बनाना चाहते हैं। स्पीडोमीटर में क्या है कि हमारे पास उसकी वर्किंग थोड़ी सी कॉम्प्लेक्स है, तो मैं चाहता हूँ कि ज़रा आप हमारे साथ ज़रा गौर गौर से समझिएगा। यहाँ तक आप, मैं उम्मीद करता हूँ कि यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। मैं यहाँ पे वर्किंग में आ रहा हूँ और वर्किंग में क्या है कि आप उसी तरह से इस डेटा को जो है ना आप कॉपी कर लें एक बार, इसी को कॉपी कर लें या ऊपर वाले को कॉपी कर लें, it's okay, control C, सही हो गया जी। अच्छा, यहाँ पे हमें ये कस्टमर टाइप रोज़ में नहीं चाहिए, रोज़ में यहाँ पे कोई काम नहीं है। यहाँ पे हमें वैल्यूज़ चाहिए जी आउटस्टैंडिंग बैलेंस और ओवर ड्यू बैलेंस। तो मैं यहाँ पे इन दोनों को पहले रिमूव कर लेता हूँ। सबसे पहले मुझे चाहिए जी आउटस्टैंडिंग बैलेंस, वो मैं लेके आ गया। उसके बाद मुझे चाहिए जी ओवर ड्यू बैलेंस, ये ओवर ड्यू बैलेंस आ गया। इन दोनों को नंबर फॉर्मेट जल्दी से चेंज करें, वैल्यू फील्ड सेटिंग्स में जाके ये मिलियंस में हो गया, ओके कर दें। और यहाँ पे भी वैसे ही आए, दूसरा भी आप चेंज कर दें, और जो ओवर ड्यू बैलेंस वाला था। नंबर फॉर्मेट में आते हैं, कस्टम में आते हैं और यहाँ पे आप इसको भी अकॉर्डिंगली चेंज कर दें। समझ आ गई बात जी। अभी यहाँ पे हम आगे क्या करने वाले हैं कि यहाँ पे हमने ओवर ड्यू बैलेंस भी लेके आ गए, आउटस्टैंडिंग बैलेंस भी लेके आ गए। अब यहाँ पे भी एक कॉल कैलकुलेटेड फील्ड हम ऐड करेंगे जिसमें हम over due percentage find out करेंगे, ठीक है। उसका फॉर्मूला क्या होगा उसको हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम पिवट टेबल एनालाइज में आते हैं और यहाँ पे हमारे पास जो ऑप्शन आ रहा है फील्ड वैल्यू आइटम सेट्स का, कैलकुलेटेड आइटम्स, और इसको हम नाम देते देते हैं जी ओडी परसेंटेज, ठीक है। और यहाँ पे फॉर्मूला हम ये लगा रहे होंगे कि ओवर ड्यू, यहीं पे इसी में आ रही होगी detail, overdue balance divide by outstanding balance, outstanding balance ऊपर आएगा और इसको हम ओके कर देते हैं। अच्छा, ये हमारे पास अभी ज़ीरो आ रहा है, तो ज़ीरो इसलिए आ रहा है कि इसकी भी फॉर्मेटिंग हमें ठीक करना पड़नी है। ये sum of O D percentage value field setting पे आएंगे, नंबर फॉर्मेट पे आएंगे, परसेंटेजेस, और यहाँ पे इसको आप दो डेसिमल तक कर दें और ओके कर दें। ठीक है, क्लियर हो गई बात। ये अभी हमारे पास आ गया कि जो ओ डी परसेंटेज की अगर हम बात करें ना कि ओवर ड्यू बैलेंस तकरीबन thirty nine point four seven percent यहाँ पे आउटस्टैंडिंग ओवर ड्यू बैलेंस की परसेंटेज है, अगर आउटस्टैंडिंग बैलेंस के मद्देनज़र देखा जाए तो। समझ आ गई बात। अच्छा, यहाँ पे इसको थोड़ा सा मैं एक्सपेंड कर लूँ। अच्छा, यहाँ पे आगे नीडल बनाने के लिए अब मैं आपको वही कह रहा हूँ कि बिल्कुल परेशान ना होइएगा। यहाँ पे ये वाली थोड़ी जो, जो कैलकुलेशन है वो कॉम्प्लेक्स है, बट जब हम रिजल्ट पे पहुँचेंगे ना, पूरी नीडल बना लेंगे स्पीडोमीटर, आपको सारा कुछ क्लियर हो रहा होगा। तो यहाँ पे मैं दो परसेंट सिलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं is equal to hundred percent, क्योंकि हमारे पास जो पूरा मीटर होता है वो हंड्रेड परसेंट होता है, उसमें से माइनस करूँगा मैं ये over due balance percentage minus ये जो टू परसेंट है ये माइनस करूँगा, ये हमारे पास ये फिफ्टी एट पॉइंट टू आ गया और इसमें से हम टू डेसिमल प्लेस तक इसको लेके आएंगे, ये आ गया। और यहाँ पे अगर हम तीनों का सम करें तो वो भी हंड्रेड ही होना चाहिए, थर्टी नाइन, टू और फिफ्टी एट, ये हंड्रेड हो गया। सही है, क्लियर होगी जी बात। पहले तो हमने ये बना लिया, उसके बाद हम यहाँ पे जब स्पीडोमीटर बनाते हैं तो हमारे पास कुछ के पी आईज़ भी होते हैं, की परफॉर्मेंस इंडिकेटर्स भी होते हैं कि जो पहला फोर्टी परसेंट है हम कहते हैं जी ठीक है, उसके बाद वाला जो ट्वेंटी परसेंट है हम कहते हैं जी ये एवरेज है, और उसके बाद वाला फोर्टी परसेंट है लेट से हम उसको कहते हैं जी it's below average, इस तरह से हम डिटेल्स बता देते हैं। और इसको भी अगर हम हंड्रेड परसेंट पे लेके जाएं, ऐड करें तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आता है। क्लियर हो गई जी बात। उसके बाद हम क्या करेंगे कि हम छोटे छोटे मीटर्स बनाते हैं। आप मीटर्स पे देखते होंगे कि वहाँ पे एक स्पीड अकॉर्डिंगली चल रही होती है। तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, दस दस परसेंट के दस यहाँ पे मैं बना लेता हूँ, दस यहाँ पे बना लेता हूँ जी मैं, और यहाँ पे इसको मैं ऐड करके इसको भी हंड्रेड परसेंट पे लेके जाता हूँ। बिल्कुल परेशान ना होइएगा, ये आपको चीज़ें ऑटोमेटिकली क्लियर हो रही होंगी। अभी यहाँ तक अभी अगर इस डिटेल को देखा जाए, ये जो अभी मैंने कॉपी किया है इसकी बेसिस पे हमने यहाँ पे नीडल बनानी है। हम यहाँ पे क्या कर रहे होंगे वो मैं आपको बता देता हूँ कि पहले तो हमने यहाँ पे एक चार्ट को ऐड करना है, ठीक है। हम उसमें क्या कर रहे होंगे, यहाँ पे इंसर्ट वाले ऑप्शन पे आएँ और यहाँ पे रिकमेंडेड चार्ट पे आ जाएँ। हम रिकमेंडेड चार्ट पे आते हैं, ऑल चार्ट्स पे आते हैं और यहाँ पे पाई चार्ट को सिलेक्ट करते हैं और पाई चार्ट के बाद हम डोनट को सिलेक्ट कर लेते हैं और इसको ओके कर देते हैं, ठीक है। हमने ये किया।
इसको थोड़ा सा मैं इधर लेके आता हूँ और इसको राइट क्लिक करके यहाँ से आप इसको डिलीट कर दें। डिलीट हो गया। समझ आ गई बात? ये बात समझिएगा। अभी मैंने क्या किया कि सिर्फ हमने यहाँ पे पाई चार्ट सिलेक्ट करके डोनट पे गए थे, उसको डिलीट कर दिया, बट हमारे पास ये फील्ड तो अवेलेबल है। हम यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और सिलेक्ट डेटा पे जाके हम यहाँ पे इसको ऐड करेंगे, सीरीज़ को ऐड करेंगे। अभी हमने यहाँ पे जो तीनों सीरीज़ बनाई है ना, इनको हमने ऐड करना है। पहले सीरीज़ का नाम दे देते हैं हम ए, और यहाँ पे जो इसकी सीरीज़ वैल्यू है उसको हम यहाँ पे लिंक कर देते हैं यहाँ से। इंपॉर्टेंट बात है, आराम से चलिएगा, आपको सारी चीज़ें क्लियर हो रही होंगी। ओके कर देते हैं, ठीक है, और यहाँ पे आप ओके कर दें। जैसे ही हमने ये ओके किया तो आपके सामने है कि ये इस तरह से हमारे पास डिटेल्स आ गई। समझ आ गई जी बात? अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे हम करेंगे जी इसको सिलेक्ट करके एक बार यहाँ पे क्लिक करके राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट डेटा सीरीज़ पे जाएंगे और यहाँ पे जो एंगल है ज़ीरो है, इसको हम टू सेवेंटी एंगल पे कर देंगे, ठीक है। यहाँ पे ये जो इसकी एक्सप्लोशन है इसको हम टू परसेंट पे कर देंगे और ये जो डोनट होल साइज़ है इसको हम सिक्सटी पे कर देंगे, सिक्सटी परसेंट पे, और मैंने ओके कर दिया, ठीक है। अभी सिंपल ये जो नीचे वाला फिफ्टी परसेंट है हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और ये जो हमारे पास ऑप्शन आ रहा है यहाँ पे फिल एंड लाइन का, यहाँ पे हम इसको क्या कर देंगे, फिल में जाके इसको हम नो फिल कर देंगे, ठीक है। क्लियर हो गई जी बात? सही। अभी ये बात क्लियर हो गई। अभी हमने यहाँ पे एक सीरीज़ को ऐड किया है, इसी तरह हमने यहाँ पे दूसरी और तीसरी सीरीज़ को भी ऐड करना है। समझ आ गई? हम राइट क्लिक करेंगे, दोबारा से हम क्या करेंगे, सिलेक्ट डेटा पे जाएंगे, ऐड बटन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे सीरीज़ को हम नाम दे देते हैं जी बी का, और ये वाली जो सीरीज़ है इसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं। ये जो हमने वो छोटे छोटे स्पीडोमीटर्स बनाए हुए थे, ये मैंने ये गलत जगह पे सिलेक्ट कर लिया, ये मैंने नीचे सिलेक्ट करना है इसको, सीरीज़ को, ये सीरीज़ वैल्यू की जगह पे यहाँ पे मैंने सिलेक्ट किया और इसको मैंने ओवरऑल सिलेक्ट कर लिया और वो यहाँ पे ओके कर दिया और ये भी ओके हो गया। अभी आप ये देखिएगा कि यहाँ पे छोटे छोटे जो है ना वो बन गए हैं, ये पार्ट्स बन गए। अभी ये जो देख रहे हैं ये वाला जो पहला था, पहला हमने यहाँ पे ये डोनट चार्ट को सेटिंग की थी, ये फोर्टी परसेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है, देखें ये मेंशन है। अगला जो है वो क्या कर रहा है, ट्वेंटी परसेंट को रिप्रेजेंट कर रहा है और उसका जो उससे अगला जो है वो फोर्टी परसेंट, मतलब इस सीरीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। दूसरा है वो इस सीरीज़ को रिप्रेजेंट कर रहा है। समझ आ गए? अभी ये जो आउटर हमने यहाँ पे डोनट ऐड किया है इसके ऊपर राइट क्लिक करेंगे, फॉर्मेट डेटा सीरीज़ पे जाएंगे, फॉर्मेट डेटा सीरीज़ पे जाने के बाद ये फिल वाले ऑप्शन पे जाएंगे और यहाँ पे नो फिल कर देंगे, नो फिल सॉरी यहाँ पे आप सॉलिड फिल कर दें और जो कलर है उसको हम थोड़ा सा लाइक ये ग्रेश कर देते हैं, ठीक है। समझ आ गई बात? यहाँ तक सब कुछ क्लियर है। आप कोई भी अकॉर्डिंगली कलर करना चाहें तो कर सकते हैं।
अच्छा, यहाँ पे हम आगे दोबारा एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारे पास ये जो दूसरा है, सॉरी ये जो फिफ्टी परसेंट वाला है नीचे वाला, इसको तो हम पहले नो फिल कर देना। ये नो फिल हो गया। अभी ये देखें, अभी स्पीडोमीटर की एक लुक आने लुक आनी शुरू हो गई है। एक बार आउटसाइड क्लिक करें और एक बार दोबारा यहाँ पे क्लिक कर दें और राइट क्लिक करके आपके पास ये ऑप्शन आ रहा है जी ऐड डेटा लेबल्स। जैसे ही आपने यहाँ पे क्लिक किया, ये वाले जो ऑप्शन यहाँ पे सिलेक्टेड थे डेटा लेबल्स के, वो यहाँ पे एक्टिव हो गए। क्लियर हो गई जी बात। अच्छा, ऐड डेटा लेबल पे क्लिक करने के बाद हम दोबारा यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जाएंगे जी format data format data labels, यहाँ पे क्लिक करेंगे। फॉर्मेट डेटा लेबल्स पे मैंने क्लिक किया। अच्छा, जहाँ पे ये वैल्यूज सिलेक्टेड हैं यहाँ पे हमें वैल्यूज़ को अनचेक करना है और यहाँ पे हम चाहते हैं कि ये दस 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 की जगह दस बीस तीस चालीस पचास इस तरह से मेंशन हो। उसके लिए हमें अलहदा से एक पहले वैल्यूज़ बनानी पड़ेंगी। तो मैं यहाँ पे एक बार इसको क्रॉस कर देता हूँ। एक बार मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी दस परसेंट, ठीक है, और एक फार्मूला लगा देता हूँ this ten plus this ten, और इसको नीचे की तरफ ड्रैग करता हूँ जब तक ये हंड्रेड परसेंट तक नहीं हो जाता। ये ड्रैग हो गया। अभी हम यहाँ से वैल्यू फील्ड सेटिंग्स को जो है ना वो लिंक कर देते हैं। क्या करेंगे, दोबारा एक बार यहाँ पे क्लिक करते हैं, राइट क्लिक करें और क्या करेंगे जी हम फॉर्मेट डेटा लेबल्स पे, ठीक है, यहाँ पे वैल्यूज़ हैं, वैल्यूज़ को अनचेक कर दें आप, तो कंट्रोल जी करते हैं। वैल्यूज़ को हमने उस तरह से अनचेक नहीं करना। एक सेकंड, दोबारा से मैं यहाँ पे दोबारा मैंने क्लिक किया, कंट्रोल जी करके राइट क्लिक करें, फॉर्मेट डेटा लेबल्स, यहाँ पे वैल्यू फ्रॉम सेल्स पे क्लिक करेंगे आप और यहाँ पे आप रेंज बताएंगे। यहाँ पे मैंने ये रेंज बता दी, ये यहाँ से रेंज शुरू हो रही है और हंड्रेड परसेंट तक आ रही है ये वाली रेंज, और यहाँ मैंने ओके कर दिया, ठीक है। और जो ये ऑलरेडी वैल्यूज़ थी इनको मैं अनचेक कर देता हूँ। अभी अनचेक हो गई, अभी आप ये देख सकते हैं दस बीस तीस ये इस तरह से आ रहा है। इसको आप कंट्रोल बी कर दें, अब ये शो हो गया, काफ़ी हद तक चीज़ें क्लियर हो गई हैं। मैं अभी यहाँ पे क्या करता हूँ जी, इसको क्रॉस कर देता हूँ, ठीक है। अभी तक अगर देखा जाए तो हमने यहाँ पे दो काम कर लिए हैं। अभी तीसरा जो लास्ट नीडल वाला काम है वो हमने करना है। बस अभी हम जो है ना अपने लाइक फाइनल स्टेजेस तक <laughs> जा रहे हैं। आपको मे बी थोड़ा सा ये वाला पार्ट कॉम्प्लेक्स लगे, बट साथ चलिएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं दोबारा से राइट क्लिक करूँगा, सिलेक्ट डेटा पे जाएंगे, अभी वाली जो ऐड पे क्लिक करूँगा और इस सीरीज़ को नाम दे देंगे सी का, और जो इसकी वैल्यू सिलेक्ट करने जा रहा हूँ वो हम करेंगे ये वाले, ये ओ डी परसेंटेजेस से लेके ये two percent, fifty eight percent, hundred percent, ठीक है। इसको मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया, ओके कर लिया, और यहाँ पे मैंने इसको यहाँ पे भी ओके कर दिया। अभी ये जो आउटर डोनट की यहाँ पे ये सिलेक्ट, ये एक लेयर लेयर बनी है, यहाँ पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे आपने क्या करना है, आपने जाना है जी चार्ट डिज़ाइन में और यहाँ पे चेंज टाइप पे आपने क्लिक करना है। चेंज टाइप पे क्लिक करने के बाद ये जो सीरीज सी है इसको हमने डोनट की जगह पाई पे लेके आना है और साथ इसको सेकेंडरी एक्सेस पे आपने क्लिक कर देना है। जैसे ही आपने क्लिक किया और ओके कर दिया, ओके कर दिया, इस तरह से आगे रिजल्ट हो गया। और एक बार आपने यहाँ पे क्लिक किया, राइट क्लिक किया, फॉर्मेट डेटा सीरीज़ पे आपने क्लिक किया और उसके बाद आपने इसको जो एंगल है उसी तरह से इसका एंगल आपने टू सेवेंटी डिग्रीज पे किया और नीचे वाले आपने इस डी को सिलेक्ट किया, ये जो फिफ्टी परसेंट नीचे वाला, एक बार आपने यहाँ पे क्लिक करना है, फिल पे जाना है और यहाँ पे आपने नो फिल पे क्लिक कर देना है। देखें चीज़ें क्लियर हो रही हैं। उसके बाद ये जो पहला पार्ट है आपने सिर्फ यहाँ पे क्लिक करना है, ये वाले ब्लू पे आपने यहाँ पे नो फिल करना है, नो फिल कर दिया और साथ जो बॉर्डर्स की लाइन है यहाँ पे आप नो लाइन करेंगे। क्लियर। उसके बाद आप यहाँ पे क्लिक एक बार करेंगे दूसरे वाले पार्ट में, नो फिल नो लाइन। देखें जी हमारे पास अभी ये वाला लाइन, ये वाला जो चार्ट है वो उसकी नीडल भी आ गई, वो वाला काम भी कंप्लीट हो गया। इसकी हमें कोई ज़रूरत नहीं है तो इसको यहाँ से हम डिलीट कर देते हैं। ठीक है जी। अभी मैं क्या करता हूँ कि इसको कंट्रोल एक्स करता हूँ, डैशबोर्ड पे आता हूँ और यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ। ठीक है जी। इसको मैं एक बार यहाँ से क्रॉस करूँ, ये जी यहाँ पे इस तरह से इसकी सेटिंग हो गई। अभी यहाँ पे हमने जो पांच चीज़ें थी वो लेके आ गए। ठीक है, यहाँ तक आपको क्लियर हो जाना चाहिए। अभी हम फर्दर आगे बढ़ रहे हैं और यहाँ पे हम स्लाइसर्स लगा रहे हैं, स्लाइसर्स लगाएंगे हम यहाँ पे। उसके लिए हम क्या करेंगे, दोबारा वर्किंग्स पे आएंगे और वर्किंग पे आने के बाद यहाँ पे आपके पास पिवट एनालाइज में यहाँ पे आपके पास ये स्लाइसर्स के ऑप्शन आ रहे होते हैं, ये इंसर्ट स्लाइसर्स। ठीक है, तो यहाँ तक आपको अगर देखा जाए तो सब कुछ क्लियर है। अभी हम स्लाइसर्स की तरफ आगे मूव कर रहे हैं। यहाँ पे हम चार पांच स्लाइसर्स ऐड करेंगे जिसमें customers, sales persons, payment terms, city और कस्टमर टाइप, ये हम पांच स्लाइसेस ऐड करना चाहते हैं। इसके अलावा भी अगर आप ऐड करना चाहें तो ज़रूर आप ट्राई कर सकते हैं और इसको मैं ओके करता हूँ। अच्छा, इनको पहले मैं सिलेक्ट करके इनकी थोड़ी सी लोकेशन मैं चेंज कर लूँ और फिर हमने one by one in slices को कनेक्ट करना है, इनके कनेक्शंस क्रिएट करने हैं। ठीक है, कनेक्शंस क्रिएट करने का क्या मतलब, देखें कि अगर हम मिसाल के तौर पे आ, इस कस्टमर टाइप में से किसी एक पर्टिकुलर को सिलेक्ट करना चाहते हैं तो वो डायनामिकली पाँच के पाँच यहाँ पे जो हमने चार्ट बनाए हैं वो उसमें से आ, सर्च करके हमें बताए। तो यहाँ पे हम राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे रिपोर्ट कनेक्शन का ऑप्शन है और जहाँ पे जितने पिवट टेबल्स आ रहे हैं उनको हम सिलेक्ट कर लेंगे। क्लियर, ये ज़रा आप जल्दी से करें और इसको हमने ओके कर लेना है, कोई भी इसमें से मिस नहीं होना चाहिए। ये एक सेकंड, मैंने इसको क्यों क्लिक कर दिया। अभी सिटी की बारी है, सिटी को मैं रिपोर्ट कनेक्शन करता हूँ जी।
वन टू थ्री और यहाँ पे ये इसका फोर्थ ओके हो गया। अब सिटी के बाद यहाँ पे मैं सेल्स पर्सन पे क्लिक कर लेता हूँ, रिपोर्ट कनेक्शंस, और यहाँ पे आप इसको सभी पे क्लिक करना है, कोई भी अनचेक नहीं रहना चाहिए, अदरवाइज़ रिजल्ट्स हमारे उस तरह से एक्सपेक्टेशन के मुताबिक नहीं आएंगे। पेमेंट टर्म्स पे क्लिक करता हूँ, रिपोर्ट कनेक्शंस, उसी तरह से आपने काम करना है और देखेंगे कि इंशाल्लाह हमारा कितना डायनामिकली ये फ़िल्टर्स बनेंगे। इसको ओके करेंगे और यहाँ पे ये कस्टमर्स को हमने किया उसी तरह से रिपोर्ट कनेक्शंस, और ये देखिएगा कि हमने यहाँ पे इनको सभी को सिलेक्ट कर लिया। अच्छा, एक जब आपने इनको रिपोर्ट कनेक्शन कर लेने तो किसी एक का चेक भी कर लीजिएगा। मिसाल के तौर पे सिटी का चेक कर लेते हैं कि क्या कनेक्शन रिपोर्ट हुए हुए हैं, सारे कनेक्ट हुए हुए हैं, बिल्कुल हुए हुए हैं, तो इसको मैं कैंसिल कर देता हूँ। अभी वन बाई वन मैं इनके थोड़ी सी कलरिंग भी चेंज कर देता हूँ साथ साथ, क्योंकि अभी हम अपने एंडिंग पे जा रहे हैं। इसका मैंने ये कलर कर दिया। पेमेंट टर्म्स की बात करें तो मैंने यहाँ उसको ग्रीन कर दिया। सेल्स पर्सन को मैं ये डिफरेंट कलर दे देता हूँ, सिटीज़ को ग्रे कलर दे देते हैं, एंड कस्टमर टाइप को हम थोड़ा सा कस्टमर टाइप, ये कस्टमर टाइप, और यहाँ से आएंगे और यहाँ पे हम इसको ये वाला कलर दे देते हैं। ठीक है, ये हमने कुछ डिफरेंट इनको कलर्स दे दिए, सही है। अभी मैं इनको यहाँ से सिलेक्ट करूँगा कंट्रोल करके और डैशबोर्ड पे कट करके पेस्ट करेंगे, कंट्रोल एक्स, और यहाँ पे आते हैं डैशबोर्ड पे। थोड़ी सी यहाँ पे मैंने इनकी एडजस्टमेंट की है ताकि ये प्रेजेंटेबल लग सके, और यहाँ पे आते हैं और मैं इनको यहाँ पे कंट्रोल भी कर देता हूँ। ठीक है, सबसे पहले मैं यहाँ पे कस्टमर्स को रख लेता हूँ। ठीक है, सही, और इसको आप स्केप करें ताकि इनके ये जो फ़िल्टर्स वाले इश्यूज़ हैं ये ख़त्म हो जाएं। यहाँ पे पेमेंट टर्म्स लेके आएँ, फ़िलहाल आप इसको इधर उधर रख लें ताकि इसकी आप एडजस्टमेंट अकॉर्डिंगली कर सकें। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा इसकी एडजस्टमेंट करता हूँ, ये इधर हो गया, और इसको उठा के थोड़ा सा मैं राइट की तरफ लेके आता हूँ और इसको एक्सपेंड कर लेता हूँ इसके, क्योंकि जो कस्टमर्स के नेम है वो ज़्यादा है। ठीक है, समझ आ गई बात। अभी कस्टमर टाइप यहाँ पे लेके आ जाते हैं, कस्टमर टाइप आ गई यहाँ पे। ठीक है, अभी हमारे पास ये स्पेस बची है तो इसमें हमने सिटीज़ लेके आने हैं और अपने जो सेल्स पर्सन है उनको लेके आना है ताकि हम अप्रोप्रिएट जो सेटिंग्स है वो कर सकें। ठीक है, हमने ऑब्वियसली बात है कि काम तो यहाँ तक कर लिया, बट एक प्रेजेंटेबल फॉर्म में भी होना चाहिए। ठीक है जी, यहाँ पे आते हैं। अच्छा अच्छा यहाँ तक अगर देखा जाए तो एक किस्म का हमारा डैशबोर्ड काफ़ी हद तक कंप्लीट हो चुका है। मिसाल के तौर पे अगर हम यहाँ पे सर्च करना चाहें तो हम सर्च यहाँ पे कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे हम कहें कि हम हमें सिर्फ वो डेटा यहाँ पे यहाँ पे आए जो कि गोल्ड कस्टमर्स है हमारे। गोल्ड पे क्लिक करेंगे, ये वाला सारा डेटा डायनेमिकली चेंज हो जाएगा। अभी गोल्ड में रहते हुए हम कहते हैं जी कराची में कितना बिजनेस हुआ, तो ये देखें कराची में हो जाएगा सारा डेटा। इसको अनचेक कहाँ से, ये क्रॉस से करेंगे तो ये फिल्टर जो है ऑटोमेटिकली अनचेक हो जाएंगे। उसी तरह से आप कस्टमर वाइज भी देख सकते हैं कि अब मिसाल के तौर पे अहमद ग्रुप है तो उसका क्या सीन है। तो इसके बाद अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ, इंपॉर्टेंट काम रहता है।
अच्छा, इंपॉर्टेंट काम ये है कि हम यहाँ पे ये कहते हैं कि हम अपनी वर्किंग में आएँ तो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि जो पहला हमारे पास ये है ना, यहाँ पे हमारे पास ग्रैंड टोटल भी आना चाहिए, ओवर ड्यू ये वाले तो बहुत ज़रूरी हैं, not due zero to thirty ये न्यूमेरिक में आना चाहिए, और एक और है कि हमारे पास जो ओवर ड्यू है वो भी आना चाहिए। क्लियर हो गया जी बात। अभी हम वो इस तरह कैसे लेके आ सकते हैं, डैशबोर्ड पे आते हैं, समझिएगा ज़रा, कोई ऐसी कॉम्प्लिकेशन नहीं है। हम यहाँ पे ये करेंगे कि यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे हम इंसर्ट वाले ऑप्शन पे आएंगे, टेक्स्ट बॉक्स से बॉक्स को सिलेक्ट करेंगे। टेक्स्ट बॉक्स को सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे एक बॉक्स सिलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। ये मैंने लाइक ये वाला बॉक्स सिलेक्ट कर लिया एक, ये छोटा सा, इसको मैं थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि आपको यहाँ से सब कुछ क्लियर हो रहा हो, ये वाली बात। अच्छा, यहाँ पे आएंगे हम ड्राइंग टूल्स में और यहाँ पे शेप फिल में हम आ जाते हैं और शेप फिल में इसको कर देते हैं जी। हम अगर बात करें not due की तो उसका कलर था ब्लू, तो हम यहाँ पे ब्लू कलर उसको कर देते हैं और शेप आउटलाइन नो को हम सिलेक्ट कर लेते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक और हम यहाँ पे इंसर्ट करेंगे टेक्स्ट बॉक्स, वो छोटा सा बॉक्स हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे, एक सेल जितना, ये हमने सिलेक्ट किया, ठीक है, ये, और इसमें मैं लिखता हूँ जी not due, जो सबसे पहले जो हमारी कैटेगरी थी, ठीक है। थोड़ा सा मैं इसको आगे फर्दर ड्रैग करता हूँ, ठीक है। इसकी जो एडजस्टमेंट है वो इस तरह कर देते हैं, बोल्ड में करता हूँ इसे, और इसको मैं उठा के इसी बॉक्स में यहाँ पे लेके आ जाता हूँ। सॉरी, यहाँ पे मैंने इसकी थोड़ी सेटिंग करनी थी। ड्राइंग टूल्स में जाएंगे, ड्राइंग टूल्स में इसकी जो शेप फिल है वहाँ भी नो फिल करेंगे और शेप आउटलाइन में भी इसको नो फिल करेंगे, ठीक है। ये करने के बाद हम यहाँ पे आएंगे, इसको मैं यहाँ पे प्लेस कर दूँगा, ठीक है। और यहाँ पे हम लेके आना चाहते हैं नोट ड्यू का बैलेंस, वो कहाँ से आएगा, वो आएगा वर्किंग से, जो पे हमने वो टेबल्स बनाए थे। तो यहाँ पे आपने करना ये है, ज़रा गौर से देखिएगा, यहाँ पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे इक्वल प्रेस करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे आपके पास एरर आ सकता है। वो क्या, is equal to press करने के बाद आप वर्किंग पे आएंगे और यहाँ पे ये जो not due है यहाँ पे आप ये इसको सिलेक्ट करेंगे। अभी यहाँ पे आपने ये सिलेक्ट किया, देखिएगा गौर से, जब यहाँ पे देखेंगे गेट पिवट डेटा आउटस्टैंडिंग ये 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 आ रहा है। अभी ये वाला जो ये वाला जो इसकी लोकेशन है वो देखेंगे बी फोर है, लेकिन यहाँ पे ये डेटा सिलेक्ट कर रहा है, तो ये एरर आ सकता है। इसको हम किस तरह से ठीक करते हैं मैं आपको बताता हूँ। इस तरह करेंगे तो ये देखें ये क्या आ रहा है यहाँ पे, कहता है कि the formula is missing a range reference और अ डिफाइंड नेम। इसको हम ठीक करते हैं, ओके एस्केप करेंगे। अभी इसी में रहते हुए ये जो गेट डेटा है इसको हम रिमूव करेंगे is equal to, और सिर्फ हम यहाँ पे क्या मेंशन करवाएंगे, ये वर्किंग आएगी, और वर्किंग के बाद ये जो आगे आ रहा है जी कॉमा से लेके एंड तक इसको भी रिमूव करेंगे। और हमारे पास ये जो था ये बी था, बी इसका कॉलम था और लोकेशन इसकी थी बी फोर, ठीक है। इसको मैंने ओके कर दिया। अभी देखें तो हमारे पास रिजल्ट सही आ रहा है। अभी मैं इसको थोड़ा सा बढ़ाता भी हूँ इसका साइज़, और इसको मैं कंट्रोल बी भी कर देता हूँ। ठीक है जी, क्लियर होगी बात। अभी क्या हुआ कि ये आपने देखना है कि यहाँ पे ये एरर ना हो आपका। अच्छा, यहाँ पे आप एक बार यहाँ पे क्लिक करें और एक बार यहाँ पे भी क्लिक करें, दोनों पे आपने दोनों टेक्स्ट बॉक्सेस पे क्लिक किया, राइट क्लिक करेंगे और इनको आप ग्रुप कर लेंगे। ठीक है, ग्रुप हो गया। अभी आपने सिंपल ये काम करना है कि एक तो इसकी थोड़ी सी आप एडजस्टमेंट कर लें, आप इसी को आगे कॉपी पेस्ट करें, कंट्रोल सी कंट्रोल we. ठीक है, पहले हमारे पास क्या था जी, पहले हमारे पास था क्या, ये not due. अभी वो क्या होगा, not due से ज़ीरो टू थर्टी। ठीक है जी, क्लियर हो गया। अच्छा, यहाँ पे अभी हम आएंगे तो, लेकिन ये वैल्यू तो नहीं है ना, यहाँ पे अभी वर्किंग में ये वाला फार्मूला चेंज करेंगे। अभी ज़ीरो टू थर्टी जो है वो बी फाइव है, उसकी लोकेशन जाके बेशक आप देख लें, ये लें। उसी तरह से हम क्या करेंगे कि इसको बोल्ड भी कर देंगे, इसको हम इसकी जो फॉन्ट है उसको भी हम इंक्रीज़ कर देंगे थोड़ा सा उससे काम, हाँ ठीक है। और साथ हम क्या करेंगे जी, ये हो गया। ठीक है जी, अभी हमने ज़ीरो टू थर्टी वाला भी कर दिया। अभी इसका कलर यहाँ पे देख लें, पाई चार्ट में क्या आ रहा है, ज़ीरो टू थर्टी का ऑरेंज आ रहा है। तो यहाँ से ड्राइंग टूल्स में आए, शेप फिल में आए, और यहाँ पे हमारे पास ये वाला कलर आ रहा है। ये वाला कलर तो नहीं है, लेकिन इसको हम किस तरह चेंज कर सकते हैं अगर अकॉर्डिंगली अपने लेके आना हो, ये वाला कलर है। ठीक है, वैसे मैं आपको बता देता हूँ, शेप फिल पे आएंगे, यहाँ पे आपके पास मोर कलर्स आ जाते हैं। मोर कलर्स पे ऑप्शन के बाद आप यहाँ पे अकॉर्डिंगली लेके आ सकते हैं। ठीक है, समझ आ गई बात। इसको ओके कर देते हैं। इसके बाद आपने उसी तरह से इसको जनाब कॉपी पेस्ट आगे करना है, कंट्रोल सी कंट्रोल we. ठीक है, यहाँ पे पहले हमारे पास ज़ीरो टू थर्टी था, अभी होगा हमारे पास सिक्सटी और यहाँ से शुरू होगा थर्टी वन। ठीक है, और ये वाली जो फिगर है, ये वाली फिगर हो जाएगी यहाँ पे बी सिक्स। ठीक है जी, और फिर इसके अकॉर्डिंगली हम होम पे आके उसी तरह से फॉर्मेटिंग करेंगे। ये थोड़ा सा एक स्टार्ट में होता है, बट आपको इंशाअल्लाह ताला यहाँ पे मसला नहीं होगा। कंट्रोल बी, सही। उसी तरह से हम आगे बढ़ते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we. यार इसको हमने पहले बाहर क्लिक करना था, अभी कंट्रोल सी कंट्रोल we, और जितने हमारे पास अभी एजिंग के अकॉर्डिंगली हमारे पास आ रहे थे उसको हमने अकॉर्डिंगली देख लेना। उसके बाद हमारे पास था जी क्या, आ, वैसे हम वर्किंग में एक बार देख लेते हैं कि वर्किंग में क्या आ रहा था। दूसरे नंबर पे आ रहा था हमारा थर्टी वन टू नाइन्टी, यहाँ पे हमसे गलती हुई है। और उसके बाद ninety one to eighty eighty one eighty. पहले तो हम यहाँ पे चेंज कर लेना, थर्टी वन टू नाइन्टी करें, ये यहाँ पे थर्टी वन टू नाइन्टी हो गया और यहाँ पे हम करेंगे ninety one to one eighty, ठीक है। और यहाँ पे इस फार्मूला को दोबारा से चेंज करेंगे, बी सिक्स की जगह यहाँ पे बी सेवन आना है और इसको एंटर कर दें, ठीक है। उसी तरह से इसको आप इसका फ़ॉन्ट बढ़ाएं, कंट्रोल बी करें, then हम एक बार दोबारा से कॉपी पेस्ट करेंगे। कलर दोबारा में आके चेंज कर लेते हैं कि इनके कौन कौन से कलर बनते हैं, उसकी परेशानी नहीं लेनी है आपने। उसके बाद हमारे पास कौन सा बनता है जी, वन एटी वन से लेके three sixty, one eighty one three sixty, सही। और उसके बाद हम आएंगे और यहाँ पे ये वाला जो फार्मूला है इसको हम कर देंगे यहाँ पे एट, एंटर कर देते हैं। उसी तरह से इसको हम फॉन्ट इसके इंक्रीज़ करेंगे, कंट्रोल बी कर दें, ठीक है। दोबारा से इसको हम कॉपी पेस्ट करते हैं और यहाँ पे अभी हम यहाँ पे मेंशन करते हैं क्या जी, अबव थ्री सिक्सटी जो हमारे पास लास्ट कैटेगरी रह गई है, अबव थ्री सिक्सटी हो गया। इसको थोड़ा सा हम एक्सपेंड कर लेते हैं कि ये यहाँ पे वैल्यू आ जाए। बाहर एक बार क्लिक करें और यहाँ पे ये बी नाइन आ गया और इसको अभी आप एंटर कर लें। उसी तरह से इसको भी हम बोल्ड करेंगे, ये थोड़ा सा ज़्यादा ही हो गया, कंट्रोल बी कर लें इसे, ठीक है जी, सही हो गया। अभी हम इनके कलरिंग को देख लेते हैं और कलरिंग के बाद अभी हमारे दो पॉइंट रहते हैं। अच्छा क्या जी, पहला तो ब्लू था, दूसरा ये था, तीसरा ग्रे था। ये जो तीसरा था ना ये ग्रे था हमारे पास। ड्राइंग टूल्स में आते हैं, शेप फिल में आते हैं और यहाँ पे हमारे पास ये वाला ग्रे आ गया। इसको हमने ओवरऑल शायद इसको हमने ग्रुप नहीं किया, ग्रुप तो ये हुआ हुआ है। अच्छा इसको भी हम ऑलरेडी अकॉर्डिंगली ग्रे कर लेते हैं, ठीक है जी, सही हो गया। इसको थोड़ा सा हम नीचे की तरफ करते हैं क्योंकि ऊपर से वो हमारी जो वैल्यू थी वो कट रही थी, ठीक है। इसी तरह जो इसका कलर था वो था लाइट, शायद इसको हम देख लेते हैं, ठीक हो गया। आगे जो नेक्स्ट इसका कलर था वो था ब्लू, शेप फिल में आते हैं और ये ब्लू हो गया। और लास्ट पे जो थ्री सिक्सटी के अबव है वो था ग्रीन, तो इसको हम ग्रीन कर लेते हैं, ठीक हो गया जी। अभी तक हमने ये डिटेल बना ली है, बट अभी हमारा काम ख़त्म नहीं हुआ, इसको हम ख़त्म करते हैं अभी। इसको अभी हम क्या करते हैं कि इसको मैं एक बार इसको इन सब को आप एक बार सिलेक्ट कर लें, क्योंकि अभी हमने यहाँ पे टोटल भी लेके आना है और हमने इसको हम थोड़ा सा आप यहाँ पे लेके आएंगे, ये बिल्कुल सेंटर में। ये जो हमारे पास ब्लैंक स्पेस बची है, एक यहाँ पे हमारे पास टोटल टोटल की वैल्यू आनी है और दूसरा यहाँ पे हमारे पास ओवर ड्यू आना है। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक बार मैं इसको कॉपी करता हूँ भी और इसको यहाँ पे लेके आता हूँ। इसका भी मैं जो साइज़ है उसको इंक्रीज़ करता हूँ क्योंकि बाकियों से ये डिफरेंट हो जाए। इसका ओवरऑल जो कलर है वो मैं ब्लैक कर देता हूँ। यहाँ पे जो फॉन्ट है, होम टैब पे आते हैं, फॉन्ट को मैं यहाँ पे वाइट कर देता हूँ, इसको भी मैं वाइट करता हूँ, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे मैं लिखता हूँ जी टोटल। इसके बाद हम यहाँ पे आते हैं और ये वाला जो फार्मूला था इसको हम चेंज करते हैं, बी फोर की जगह हम इसको करते हैं बी टेन, ठीक है, और ओके कर देते हैं। और यहाँ पे तो ये वैल्यू गायब हो गई, कोई मसला नहीं है। आप यहाँ पे देखें इसको ब्लैक हो गया, बट यहाँ पे हम इसका फ़ॉन्ट कलर चेंज कर देते हैं। तो सिलेक्ट करके यहाँ पे इसको वाइट करेंगे और अकॉर्डिंगली हम इसको बोल्ड भी कर देंगे और इसको हम ओवरऑल इसको लाइक इसका साइज़ जो है वो भी हम इंक्रीज़ कर देंगे। ठीक हो गया जी। अभी यहाँ पे तो हमारे पास ये आ गई टोटल, ठीक है। हम इसको कॉपी करते हैं, कंट्रोल सी कंट्रोल we, और इस टोटल को ही हम यहाँ पे लेके आते हैं, ठीक है। और फर्दर इसको हम यहाँ पे आप एक्सपेंड करना चाहें तो वो आप अकॉर्डिंगली देख सकते हैं। तो यहाँ पे यहाँ पे ये टोटल मेंशन है, यहाँ पे हम लिखते हैं जी ओवरड्यू, ठीक है। और यहाँ पे हम जो है ना इसको लिंक करेंगे। लिंक हम किसके साथ करते हैं जी, इसे ओवरड्यू की जो है उसको हमें देखना पड़ेगा कि यहाँ पे वर्किंग में ओवरड्यू कहाँ पे आ रहा है। वो था पाँचवें वाले में ओवरड्यू के हमने यहाँ पे निकाला था, जितना मुझे याद पड़ता है। नीचे आते हैं और ओवरड्यू हमने निकाला था सम ऑफ ओवरड्यू, ये बनता है जी बी थर्टी नाइन, ऐसे ये देखें बी थर्टी नाइन इसकी लोकेशन बनती है। तो हम डैशबोर्ड में आएंगे और यहाँ पे आएंगे जी बी थर्टी नाइन, एंटर कर दें और साथ इसको आप एक बार कंट्रोल ए करके इसको यहाँ पे वाइट कर दें, इसका फॉन्ट साइज़, इसको आप यहाँ से इसका कलर कंट्रोल बी करें और बढ़ाएं, ठीक है, अकॉर्डिंग। अच्छा, इसका जो ओवरऑल कलर है, आप टोटल का तो हमने ब्लैक कर दिया, जो ओवरड्यू का कलर है हम उसको कर देते हैं जी, यहाँ पे आते हैं और ओवरड्यू का कलर जो है हम अकॉर्डिंगली उसको चेंज करते हैं।
शेप फिल में आते हैं और यहाँ पे उसका कलर जो है लाइक येलो तो नहीं बेहतर लग रहा, अकॉर्डिंगली हम यहाँ पे इसको ग्रीन कर देते हैं, ठीक है जी। और ये वाली जो है इसको हम उठा के थोड़ा सा आगे ले आते हैं, शेप से बाहर हो रहा था, ठीक है जी। तो इस तरह से हमने ये डैशबोर्ड यहाँ तक कंप्लीट किया। आगे मैं अभी आपको बताता हूँ। इसको थोड़ा सा हम यहाँ पे इसको यहाँ से करें और इसके मैं जूम आउट करूँ ज़रा इसे, तो हमें ये किस तरह से इसकी ये पूरा डैशबोर्ड में नज़र आएगा। अभी ये देख सकते हैं कि हमारे पास इस तरह से डैशबोर्ड बना। अभी मिसाल के तौर पे मैं ये कहता हूँ टोटल आउटस्टैंडिंग, यहाँ पे यहाँ पे टोटल है ना, आगे आउटस्टैंडिंग भी मेंशन कर लीजिएगा। मैं यहाँ पे ये कहता हूँ कि सिटी वाइज मेरे पास रिज़ल्ट आ जाए और कराची का रिज़ल्ट आ जाए। जैसे हमने कराची का रिज़ल्ट बनाया, ये आप देख लें कि हमारे पास अकॉर्डिंगली डिटेल्स चेंज हो रही हैं। इस्लामाबाद का बनाया तो उसकी डिटेल चेंज हो रही हैं। उसी उसी इसको हम अनचेक करते हैं और अगर हम गोल्ड की बात करते हैं तो उसके हमारे पास रिज़ल्ट चेंज हो रही हैं, उसमें रहते हुए आगे ये इस तरह से। तो हमारे पास ओवरऑल ये जो अभी अब मिसाल के तौर पे जो यहाँ पे डिटेल्स जा रही थी ना, तो इसका मतलब ये नहीं है कि कोई मसले की बात है, it's okay, वहाँ पे वो डिटेल्स फुलफिल नहीं हो रही, ठीक है। तो यहाँ पे हम ओवरऑल इसको देखें तो हमारा ये अभी पूरा डायनामिकली बन गया हुआ है। हम कस्टमर्स की बात करते हैं तो एक्सप्रेस ट्रिब्यून की बात करें तो हमारे पास उस तरह से ये हमारे पास ये डिटेल आ रही है, ये not due में, ड्यू में, ये इस तरह से ये डिटेल आ रही है। तो इस तरह से हम इसको डायनामिकली अपने वर्किंग को कर सकते हैं। Needles, city wise, customer category, age wise, ये सारी हमारे पास जो डिटेल्स हैं आप देख सकते हैं कि ये सारी क्लियर हो रही हैं, सही। तो अभी अकॉर्डिंगली जब वर्किंग की बात करें तो हमने सिर्फ अभी इसको रिफ़्रेश करना है और अपनी वर्किंग को अपडेट करना है। ये जो हमने जो बेस डेटा की वर्किंग है ये फाइल भी आपको मिल जाएगी, तो उसके अकॉर्डिंगली आप इस डैशबोर्ड को मेंटेन कर सकते हैं। तो I hope कि यहाँ तक आपको कोई मसला नहीं होना चाहिए। और मैं आपको एक और इम्पोर्टेंट बात बताता चाहूँ, वो ये कि हम वर्किंग में आते हैं और वर्किंग में आने के बाद यहाँ पे ये वाली जो वैल्यू आ रही है ना हमारी आ, ये एज ब्रैकेट्स की, यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, फील्ड वैल्यू सेटिंग पे आपने आना है, प्रिंट एंड लेआउट में जाके यहाँ पे ये जो है ना show items with no data, यहाँ पे आपने चेक करना है इसको और ओके कर देना है। ये हम इसलिए करते हैं कि ताकि ये वाली जो फील्ड्स की ये वैल्यूज़ हैं ये हिले मत, ठीक है। दोबारा से यहाँ डैशबोर्ड में और उसके अकॉर्डिंगली जो भी है आपका लाइक थर्टी डेज़ को किन के हुए हैं तो उसके अकॉर्डिंगली आप देखें ये चेंज हो रहा है। आप इसको अनचेक करें, इस्लामाबाद में क्या है जी, ये चेंज हो रहा है। अभी आप देख लें कि पूरा आपका ये जो है वो चेंज हो रहा है, ठीक है। अनचेक कर देते हैं। वो वाली जो अभी यहाँ पे ब्लैंक्स आ रही थी ना, वो उसी वजह से आ रही थी कि जो हमने उसको फिक्स नहीं किया हुआ था। जब उसको चेक किया तो यहाँ पे ये सारी डिटेल्स आ रही हैं।